Hello guys, मैं lalita dahiya. बात करते हैं article इक्कीस की। article इक्कीस में प्राण व दैहिक स्वतंत्रता की बात है दोस्तों। इसका मतलब है कि राज्य किसी भी व्यक्ति के प्राण और दैहिक स्वतंत्रता को विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के तहत ही एक तरीके से छीन सकता है, अन्यथा नहीं। बाद में मेनका गांधीवाद में इस अधिकार को विस्तार दिया गया और ये कहा गया कि केवल प्राण और दैहिक स्वतंत्रता ही नहीं बल्कि व्यक्ति को गरिमामयपूर्ण जीवन जीने का अधिकार है। और आगे आने वाले समय में इस अधिकार में बहुत विस्तार हुआ है। वर्तमान समय में इसमें अनेकों अधिकार शामिल है, जैसे स्वच्छ पर्यावरण का अधिकार है, निजता का अधिकार है, हेल्थ जो है स्वास्थ्य का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है। तो इस तरीके से इस अधिकार का व्यापक विस्तार किया गया है दोस्तों। तो article इक्कीस हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये व्यक्ति के गरिमामयपूर्ण जीवन के अधिकार को सुनिश्चित करता है। जय हिंद, जय भारत। Let's crack it.